Hello friends, welcome to my channel Picture Abhi Baki Hai. तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने अभी तक भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि जल्द ही हमारा चैनल सब्सक्राइबर का पहला पड़ाव पार कर देगा और उसके बाद हम सब्सक्राइबर काउंट शो कर देंगे। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि इससे हमें और हमारे वीडियोस को मदद मिलती है ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचने के लिए। इसलिए वीडियो को लाइक कीजिए। तो दोस्तों, आज की हमारी कहानी है the lookout और ये एक क्राइम थ्रिलर ड्रामा मूवी है। इसलिए इस मूवी में आपका इंटरेस्ट धीरे धीरे बढ़ता जाएगा और ये मूवी आपको लास्ट तक बांधे रखेगी। तो मूवी अंत तक देखिएगा। तो मूवी की शुरुआत में हम यंग एथलीट को देखते हैं जिसका नाम क्रिस होता है और क्रिस अपनी गर्लफ्रेंड के साथ और अपनी दो फ्रेंड के साथ लॉन्ग ड्राइव पर कहीं जा रहा होता है और कार में सभी लोग जुगनों का नजारा देखकर रोमांचित हो जाते हैं। ये देखकर क्रिस अपनी कार की हेडलाइट्स को बंद कर देता है। तब क्रिस के सभी फ्रेंड्स डर जाते हैं और उसे वापस से लाइट ऑन करने के लिए कहते हैं। क्रिस वापस से लाइट्स ऑन करता है तो वो देखते हैं उनके सामने एक बड़ा सा ट्रक था। ये देखकर क्रिस कुछ समझ नहीं पाता और उनकी गाड़ी का एक भयानक एक्सीडेंट हो जाता है। आगे इस कहानी में हमें सीधे चार साल बाद का समय बताया जाता है, जब क्रिस अपने बेड से उठता है और उठकर वो नहाने लगता है। नहाते समय क्रिस के कुछ पुराने जख्म और टाके दिखाए जाते हैं। इसका मतलब था क्रिस को एक्सीडेंट में गहरी चोटें आई थी। आगे क्रिस डेली रूटीन के काम करने लगता है और तब हम एक बात नोटिस करते हैं कि क्रिस सब कुछ एक डायरी में नोट कर रहा था। आगे क्रिस कनास सिटी में एक लाइफ स्किल क्लास में जाता है, जहां पर उसे हर बात याद रखने के लिए नोटबुक में लिखना सिखाते हैं। फिर हमें पता लगता है उस एक्सीडेंट में क्रिस को एक मानसिक चोट आई थी, जिसके कारण वो अब कुछ भी ठीक से याद नहीं रख पाता और उसके हाथ कांपने लगते हैं। क्रिस को अचानक कभी कभी रोना भी आता है और वो अपने गुस्से पर कंट्रोल भी नहीं कर पाता, पर वो इन सब परेशानियों से उभरने की कोशिश करता रहता है। डेली रूटीन में अपनी क्लास के बाद क्रिस वापस अपनी कार में जाने लगता है। तब क्रिस देखता है कि वो अपनी कार की चाबी कार में ही भूल गया है। तब क्रिस को याद आता है कि उसने कार की एक और चाबी अपने जूते में भी छुपा रखी है। क्रिस अपने जूते से कार की दूसरी चाबी निकालता है और कार स्टार्ट करके एक पार्क में जाता है, जहां पर क्रिस को अपनी पुरानी गर्लफ्रेंड दिखाई देती है और वो रोज वहीं से गुजरती है। क्रिस अपनी गर्लफ्रेंड को एक टक देखता रहता है, क्योंकि उस एक्सीडेंट के बाद क्रिस की अपनी गर्लफ्रेंड से वापस बात करने की हिम्मत नहीं हुई। तभी क्रिस की घड़ी में अलार्म बजने लगता है और अलार्म को बजते देख क्रिस अपनी नोटबुक में देखता है। तो क्रिस को याद आता है उसे जेनेट से मिलने जाना था, जो कि उसकी केस मैनेजर है। क्रिस एक रेस्टोरेंट में अपनी केस मैनेजर जेनेट से मिलता है, जो कि क्रिस की चिंता करती है और क्रिस उसे कहता है वो बिल्कुल ठीक है। जेनेट क्रिस को समझाती है कि उसे अब नई जिंदगी शुरू करनी चाहिए, पर क्रिस जेनेट की सारी बातों को सुन लेता है और वो वहां से चला जाता है। क्रिस वापस अपने घर पर पहुंचता है, जहां पर वो और उसका रूममेट लुइस रहा करते हैं। लुइस देख नहीं सकता है और वो क्रिस को हमेशा मोटिवेट करता रहता है। लुइस एक कॉल सेंटर में जॉब करता है और वो क्रिस के लिए खाना बनाने का मैसेज छोड़कर जाता है। क्रिस खाना बनाने लगता है पर उससे केन नहीं खुलती और वो गुस्सा होकर किचन में तोड़फोड़ मचा देता है, क्योंकि क्रिस अपने गुस्से पर काबू नहीं रख पाता था। लुइस वापस घर पे आता है तब उसके पाँव में किचन का बिखरा हुआ सामान आता है और सामान को हाथ लगाकर लुइस सब कुछ समझ जाता है। क्रिस अपनी हरकत के लिए लुइस से सॉरी बोलता है। फिर लुइस खाना बनाता है और वो क्रिस को मोटिवेट करता है। लुइस और क्रिस दोनों अच्छे दोस्त रहते हैं और हमेशा एक दूसरे का साथ देते हैं। क्रिस नाइट में कनास के एक बैंक में सफाई का काम करता है और यहाँ के सभी एम्प्लॉय का उससे बहुत ही अच्छा व्यवहार रहता है। तब क्रिस अपने बॉस मिस्टर टटल से रिक्वेस्ट करता है कि उसे भी बैंक में टेलरमैन की जॉब दी जाए और वो मिस्टर टटल को अपनी स्किल ट्रेनिंग के बारे में बताता है, पर क्रिस के बॉस उसे उसकी कमियां दिखाकर मना कर देते हैं। क्रिस जब बैंक में अकेला सफाई का काम कर रहा होता है तो वो अपने पुराने एथलीट के दिनों को याद करता है कि वो कैसे हाई स्कूल में कितना फेमस था। वो एक बहुत ही बढ़िया हॉकी प्लेयर था। तभी बैंक के बाहर एक कार में कुछ लोग बैंक को लूटने की प्लानिंग के लिए बैंक और क्रिस पर नजर रख रहे थे और वो लोग क्रिस को चोरी में शामिल करके उसका फायदा उठाना चाहते हैं। फिर एक दिन क्रिस एक रेस्टोरेंट में जाता है और वहां पर बैंक में रॉबरी करने वालों की गैंग से एक आदमी क्रिस से बातचीत करने लगता है। वो क्रिस को बताता है कि वो उसके स्कूल में उसका सीनियर था और वो उसके स्पोर्ट्स का बहुत बड़ा फैन भी था और वो उसकी बहन की क्लास में पढ़ता था और वो अपना नाम गैरी स्पार्गो बताता है और वो क्रिस से हमदर्दी जताता है। वो कहता है कि उसे भी अस्थमा है और लाइफ में कभी भगवान एक दरवाजा बंद करता है तो जरूर एक खिड़की भी खोलता है, इसलिए निराश मत हो। क्रिस गैरी से दोस्ती कर लेता है और घर पर आकर क्रिस गैरी की बातों के बारे में सोचने लगता है। तभी क्रिस को thanks giving celebration के लिए उसके पिता का फोन आता है और क्रिस लुइस को भी अपने साथ अपने पिता के वहां ले जाता है। लुइस वहां सबसे फ्रेंडली होने की कोशिश करता है और वो उसके और क्रिस के रेस्टोरेंट खोलने के ड्रीम के बारे में भी सबको बताता है, जिसे सुनकर क्रिस की फैमिली को कुछ ज्यादा अच्छा नहीं लगता और क्रिस की माँ उससे नाराज हो जाती है। क्रिस अपने घर में अपने पुराने कमरे में जाता है जहां पर उसके मेडल्स और उसकी पुरानी यादें रखी हुई थी, जिसे देखकर क्रिस उदास होता है। तभी वहां पर क्रिस की बहन आती है और वो क्रिस को मोटिवेट करती है। तब क्रिस अपनी बहन से गैरी के बारे में पूछता है क्या वो उसकी क्लास में था, पर क्रिस की बहन किसी भी गैरी को पहचानने से मना कर देती है। तब क्रिस अपने पापा की रखी हुई कुछ बंदूकें देखता है। क्रिस अपने पापा के साथ चेस खेलता है पर उसे याद नहीं रहता, इसलिए वो चेस भी नहीं खेल पाता। तब किसी बात को लेकर क्रिस के पापा भी उसे डिमोटिवेट कर देते हैं। जब लुइस और क्रिस वापस अपने रूम पर जा रहे होते हैं तब लुइस एक अच्छे दोस्त होने के नाते क्रिस से कहता है, तुम अपने घर पर मत आया करो, यही तुम्हारे लिए बेहतर होगा। क्रिस जिस बैंक में सफाई का काम करता था वहां पर उसका एक और दोस्त होता है जो डेप्यूटी शेरिफ है और जिसका नाम ट्रेड है, और वो रोज शाम को अपनी ड्यूटी के समय क्रिस को डोनट देने आता है और रोजाना उसका हालचाल पूछता है। आगे क्रिस फिर से उसी रेस्टोरेंट में जाता है और वहां पर उसकी दोस्ती एक लड़की से भी होती है और ये लड़की भी गैरी की गैंग में होती है। क्रिस उससे दोस्ती कर लेता है और उस लड़की का नाम लवली है। लवली क्रिस को उकसाकर अपने घर पर बुलाती है और क्रिस और लवली दोनों इंटीमेट होते हैं। क्रिस से सारी बातें जानकर लुइस को भी खुशी होती है।
एक दिन गैरी क्रिस को अपने घर पर पार्टी में इनवाइट करता है, जहां पर क्रिस देखता है कि गैरी के सभी दोस्त नशा कर रहे थे और वहां पर क्रिस गैरी के दोस्त बोन से भी मिलता है, जिसे देखकर क्रिस को कुछ ठीक नहीं लगता। पार्टी में भी क्रिस को गैरी के बैंक लूटने के प्लान के बारे में पता लगता है। गैरी क्रिस को समझाता है कि जिसके पास पैसा है आजकल पावर भी उसी के पास है। जब इंसान को पैसों की जरूरत होती है तब उसकी फैमिली भी काम नहीं आती। तुम अपने पिता से अपने लिए एक हजार डॉलर भी नहीं मांग सकते। तुम इस चोरी में नजर रख के हमारी मदद कर सकते हो। आगे क्रिस और लुइस रेस्टोरेंट के लिए लोन अप्लाई करने के लिए बैंक में जाते हैं, पर वहां भी बात नहीं बनती। अपने घर पर जब क्रिस को गैरी की बातें याद आती है तो वो अपने पापा को फोन लगाता है और उनसे एक हजार डॉलर मांगता है, पर उसके पिता उसे पैसा देने से मना कर देते हैं और क्रिस को ये बात बहुत चुभती है। आगे क्रिस गैरी की मदद करने लगता है बैंक लूटने की प्लानिंग में और इसी बीच क्रिस और लवली की दोस्ती भी बढ़ती जाती है। लवली क्रिस के घर पर आने लगती है और उसके साथ बहुत सारा समय बिताने लगती है। लवली की इन्हीं हरकतों को देखकर और उसकी बातों को सुनकर लुइस को कहीं ना कहीं शक होता है और लुइस लवली की सच्चाई जानने की कोशिश करता है कि वो क्रिस के साथ क्या करना चाहते हैं, पर लवली इसके बारे में कुछ नहीं बताती। लवली और लुइस की ये सारी बातें क्रिस भी सुन रहा था और क्रिस को लगता है कि लुइस शायद उसका बुरा चाहता है, इसलिए वो उसकी गर्लफ्रेंड से ऐसी बातें कर रहा है। क्रिस गैरी के साथ बैंक पर नजर रखता है और क्रिस अपने नाम से कटिंग करने के लिए रेंट पर गैस सिलेंडर भी लेता है और क्रिस लॉकर रूम की भी तस्वीरें लेता है। तभी वहां पर पुलिस वाला टेड आ जाता है और टेड क्रिस से पूछता है, तुम किसकी फोटो ले रहे थे? टेड देखता है तो क्रिस लॉकर रूम की फोटो ले रहा था। तब क्रिस कहता है, मैं अपने पिता को दिखाने के लिए फोटो ले रहा था। यह सुनकर टेड क्रिस से उसका कैमरा मांगता है और उसे लॉकर रूम के पास खड़े रहने को कहता है और टेड क्रिस का फोटो लेता है ताकि क्रिस अपने पिता को दिखा सके। आगे क्रिस गैरी की गैंग को लॉकर रूम का फोटो दिखाता है और लॉकर रूम की फोटो को देखकर गैरी की गैंग का एक आदमी कहता है, यह लॉकर रूम बहुत पुराना है और बहुत ही मजबूत है, हम इसे नहीं खोल सकते, हमें लॉकर रूम की दीवार पर होल करना होगा और सी सी टी वी कैमरास को हम तोड़ देंगे। क्रिस गैरी को एक मोबाइल देकर कहता है, इसमें मेरा नंबर है, तो मुझे कॉल करना जब बैंक में पैसा आएगा और उसी रात हम ये काम करेंगे। तब पुलिस वाला टेड तुम्हें डोनट देने आएगा, तुम्हें उससे बात करके उसे वापस भेजना होगा और नजर रखनी होगी। आगे क्रिस बैंक में काम कर रहा होता है, तभी पुलिस वाला टेड उसे डोनट देने आता है और क्रिस टेड से कहता है, तुम यहाँ पर राउंड लगाने आते हो तो तुम मुझ पर नजर रखने आते हो। और ऐसा कहकर क्रिस टेड को वो डोनट वापस ले जाने के लिए कहता है और क्रिस टेड से बुरी तरह से बात करता है, जिससे मायूस होकर टेड वहां से चला जाता है। और इसी तरह से क्रिस लुइस से भी बुरी तरह से बात करता है, उसे भी डांटता है और उसे भी अपने से दूर रहने को कहता है। आगे बैंक में पैसा आता है और गैरी की टीम रात में चोरी करने के लिए तैयार होती है और क्रिस रोजाना की तरह बैंक में सफाई करने के लिए जाता है। तब क्रिस के बॉस टटल क्रिस से कहते हैं, क्रिस तुम बहुत लंबे समय से हमारे साथ काम कर रहे हो, पर अब मुझे लगता है तुम्हारे साथ ठीक नहीं होगा अगर मैं तुम्हें कोई नई जिम्मेदारी ना दूं।
इसलिए हॉलीडे के बाद तुम रेगुलर रूप से बैंक विंडो का काम संभालोगे। ऐसा कहकर टटल वहां से चला जाता है। और ये बात सुनकर क्रिस को विश्वास होता है कि बिना चोरी किए भी उसका जीवन चेंज हो सकता है। और क्रिस लुइस को कॉल करके कहता है, लुइस मैं तुम्हें कुछ बताना चाहता हूँ। तभी वहां पर बोन आ जाता है और वो क्रिस से दरवाजा खुलवाता है और सभी पीछे के दरवाजे से बैंक में इंटर होने लगते हैं। तब क्रिस गैरी को चोरी करने से मना करता है और गैरी क्रिस को डराकर चुप करा देता है। आगे गैरी के साथ आया आदमी लॉकर रूम की दीवार में होल करता है और गैरी बैंक के दरवाजे के पास खड़ा हुआ था। तभी वहां पर पुलिस वाला टेड आता है क्रिस से मिलने। तब गैरी क्रिस से कहता है, इससे नॉर्मल होकर बात करना, इसे शक नहीं होना चाहिए। और ऐसा कहकर सभी लोग छिप जाते हैं। टेड आता है और वो क्रिस को बताता है कि उसके घर में बेबी हुआ है, वो यही बात बताने उसे आया था। क्रिस भी टेड से नॉर्मल बात करता है और उसके बुरे बर्ताव के लिए उसे सॉरी कहता है। टेड के जाने के बाद सभी लोग अपना अपना काम वापस से करने लगते हैं और क्रिस को भी लगता है कि उसके साथ बहुत ही गलत हो रहा है। दूसरी तरफ पुलिस वाला टेड क्रिस के लिए डोनट खरीदने के लिए रुकता है। दूसरी तरफ लॉकर रूम में होल करके गैरी क्रिस को लॉकर रूम में घुसने के लिए कहता है और अंदर से सारा पैसा निकालने के लिए कहता है। क्रिस लॉकर रूम के अंदर घुसकर सारा पैसा बाहर की तरफ देता है और गैरी की टीम सारा पैसा बैग में भरकर गाड़ी में रखवा देती है। तभी वहां पर टेड आ जाता है क्रिस के लिए डोनट लेकर और बैंक के बाहर नजर रख रहा आदमी गैरी को यह बात बताता है। टेड क्रिस को डोनट देने के लिए बैंक में आता है, जिसे देखकर सभी लोग छुप जाते हैं और टेड क्रिस को आवाज लगाने लगता है, पर टेड को बैंक में क्रिस कहीं भी नजर नहीं आता। और आसपास देखने पर टेड को बैंक में एक गैस पाइप नजर आता है और शीशे में कुछ लोग दीवार के पीछे खड़े हुए दिखाई देते हैं। तभी बोन गन उठाकर टेड पर गोलियां चलाने लगता है और टेड भी अपनी गन निकालकर चोरी करने आए एक आदमी को शूट कर देता है और फायरिंग में गैरी भी बुरी तरह जख्मी हो जाता है और टेड बाहर खड़े आदमी को भी शूट कर देता है जो बाहर नजर रख रहा था। टेड बैंक के अंदर आता है, तभी पीछे से बोन उस पर फायरिंग करता है और टेड मारा जाता है। बोन लॉकर रूम के अंदर देखता है तो वहां पर क्रिस नहीं था। क्रिस अपने जूते से गाड़ी की चाबी निकालकर वहां से गाड़ी लेकर निकल जाता है। आगे जाकर क्रिस को पता चलता है कि लूटा हुआ सारा पैसा उसकी गाड़ी में रखा हुआ है। क्रिस अपने घर पर जाता है तो वो देखता है उसके घर की लाइट्स ऑन थी और उसे इस बात पर शक होता है। क्रिस लुइस को कॉल लगाता है तो सामने से उससे गैरी बात करता है और क्रिस समझ जाता है कि लुइस को गैरी और बॉन ने पकड़ रखा है। यह सब देखकर क्रिस वहां से निकल जाता है। अपने दोस्त की जान को खतरे में देखकर क्रिस घबरा जाता है और वो अपनी लिस्ट बनाने की स्किल के साथ एक प्लान बनाता है लुइस को सेव करने के लिए और गैरी को खत्म करने के लिए। क्रिस अपनी नोटबुक में लिखता है वो लुइस को सेव करेगा और गैरी को और बोन को दोनों को मार देगा और वो सारा पैसा एक जगह छुपा देगा जहां पर उसका एक्सीडेंट हुआ था। सबसे पहले गैरी और बोन को मारने के लिए उसे एक गन चाहिए होगी। वो अपने पिता की गन गोलियां भर के पैसों के एक बैग में रख देता है और उस बैग को याद रखने के लिए उस पर एक सुलेश बांध देता है और पैसों के बैग को छुपाकर वो गैरी को कॉल करता है और कहता है मैं पैसा तभी दूंगा जब तुम लुइस को लौटा दोगे। लुइस को लौटाने की जगह पर क्रिस वेट कर रहा होता है। तभी वहां पर बोन आकर उस पर अपनी गन अड़ा देता है और गैरी क्रिस से उसकी नोटबुक छीनकर उसके छुपाए पैसों का पता लगा लेता है। गैरी और बॉन क्रिस और लुइस को उस जगह पर ले जाते हैं जहां पर उन्होंने पैसा छुपाया था। बॉन क्रिस से छुपाया हुआ पैसा निकलवाता है और क्रिस बॉन को एक बैग निकाल कर देता है और बॉन क्रिस को दूसरा बैग निकाल कर लाने के लिए कहता है। तब तक गैरी की हालत बहुत ही खराब हो चुकी थी और क्रिस को दूसरे बैग पर शूलेस बंधा हुआ दिखाई देता है। तब उसे याद आता है कि उसने वो शूलेस क्यों बांधा था। पैसा मिलने के बाद बॉन लुइस को गाड़ी से निकालकर मारने वाला होता है। तभी क्रिस अपनी बैग वाली गन से बॉन को मार देता है और घायल होने के कारण गैरी भी मारा जाता है। आगे क्रिस सारा पैसा बैंक को वापस लौटा देता है और सी सी टी वी कैमरा footage से पुलिस को पता लग जाता है कि क्रिस को बैंक लूटने के लिए मजबूर किया गया था, इसलिए क्रिस को पुलिस द्वारा छोड़ दिया जाता है। आगे क्रिस और लुइस दोनों नई जिंदगी शुरू करते हैं और उन्हें बैंक लोन भी मिल जाता है उनका रेस्टोरेंट खोलने के लिए, और वो लोग अपना रेस्टोरेंट भी खोलते हैं। ये सब देखकर क्रिस के पापा ही बहुत खुश होते हैं और मूवी यहीं खत्म हो जाती है। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें बताइए कमेंट सेक्शन में। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो कमेंट सेक्शन में यस टाइप कीजिए और यदि आपको ये वीडियो अच्छा नहीं लगा तो कमेंट सेक्शन में नो टाइप कीजिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि Picture Abhi Baki Hai मेरे दोस्त।